हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल स्टैंड BPSC में। आज हम लोग टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस पढ़ेंगे, जो बिहार Civil Court में यहाँ से प्रश्न बनते हैं, चाहे SSC gd हुआ, चाहे रेलवे, चाहे NTPC, मतलब यहाँ से दो से तीन प्रश्न बनते हैं दोस्तों। और आज हम लोग सिर्फ प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखेंगे, जो विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं में जो पूछे गए हैं वो हम लोग प्रश्न देखेंगे और ट्रिक के माध्यम से सिर्फ पाँच सेकेंड में आप बना देंगे। अब वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। आप जो दस क्वेश्चन आज सीखेंगे, आप समझ लीजिए कि आप ट्रिक के सहायता से और शॉर्ट Tricks के माध्यम से आप सीखेंगे। हम लोग जनरली आपने पढ़ा होगा क्या कि दूरी बराबर ऐसे पढ़ा होगा फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, ओके, चाल गुने समय, समय बटा दर, ऐसे पढ़ा होगा, ओके। लेकिन आज आप लोग समझ लीजिए कि ट्रिक के माध्यम से मैं एक ट्रिक बताऊंगा और उस एक ट्रिक के माध्यम से आप लोग पूरा सवाल को तहस नहस कर देंगे, ओके, गर्दा उड़ा देंगे आज के सवाल में। आप वीडियो को अंत तक बने रहिएगा और पूरा, हाँ, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिएगा। अगर आप कुछ कहना चाहते हैं तो सुझाव अपना जरूर दे सकते हैं, ओके दोस्तों। चलिए देखिए, ये क्वेश्चन है आरआरबी 2002 का। देखिए, <clears throat> एक आदमी यात्रा पर पहले 240 किलोमीटर की 240 किलोमीटर 20 किलोमीटर प्रति घंटे के चाल से दूरी तय करता है। कितना? 20 किलोमीटर प्रति घंटे के चाल से 240 किलोमीटर की दूरी तय करता है, ओके। और दूसरा 240 किलोमीटर 60 किलोमीटर के चाल से 60 किलोमीटर पर चाल से दूरी तय करता है, ओके दोस्तों। यहाँ पर किलोमीटर प्रति घंटा होगा, ओके। तो उसकी तो दूरी 480 किलोमीटर का औसत चाल क्या होगा? देखिए, कुल दूरी क्या तय करता है? 460, 480 किलोमीटर। चूंकि एक बार जो दूरी तय करता है 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, कितना? 240, ओके दोस्तों। और फिर 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से क्या करता है? वापस आता है, ओके ओके दोस्तों। तभी ना आपका हुआ 240 प्लस 240 यानी 480 किलोमीटर हो रहा है, ओके। आपको एक में एक फॉर्मूला लगाएंगे, जब भी आपको दो दूरी दिया रहेगा, ओके, तो आप क्या करेंगे, जब दो डिस्टेंस दिया रहेगा, ओके, 240 किलोमीटर और एक देखिए क्या, एक 20 किलोमीटर का और एक 60 किलोमीटर का, फिर 240। तो इसमें आपको पता चल गया एक्स, इसमें दो ट्रिक के सहायता से, ट्रिक हम बता देते हैं। देखिए, आप इस ट्रिक के सहायता से पूरा क्वेश्चन बनाएंगे, two X Y plus X plus Y, ये औसत चाल निकालने के लिए फॉर्मूला होता है, ट्रिक होता है। अब इसी के सहायता से आप बनाएंगे। देखिए हम सॉल्व करते हैं, एक्स टू गुने एक्स बीस गुने वाई साठ, ओके दोस्तों। अब क्या हो जाएगा, बीस और प्लस साठ, इसको काउंट कीजिए तो कितना हो जाएगा, दो दूना का चार और चार छः का चौबीस। ओके दोस्तों, यानी इतना हो जाएगा। ओके, इसको ऐसे ही रखने देते हैं, काटने में आसान होगा। ओके, चालीस गुने साठ और बटा ये साठ और बीस कितना हो जाएगा, अस्सी। एक जीरो से एक जीरो कट गया और दो तिहाई छः और दो दूना का दो चौके आठ हो जाएगा। ओके, कितना हो जाएगा ये चार, और ये कितने बार में काटेंगे दस, यानी कितना हो रहा है दोस्तों तीस। कितना हो रहा है तीस। तो देखिए इसको अच्छा से फिर से एक बार देख लेते हैं, कहीं हमारा सॉल्यूशन गुना भाग सही तो हुआ है ना। देखिए दो गुने बीस कितना हो गया चालीस, फिर गुना है गुना दिया, साठ है साठ रख दिया। ओके दोस्तों, बीस और प्लस साठ अस्सी होता है, एक जीरो से एक जीरो काट दिया तो ये तीन हो गया और ये चार। ओके, और ये कितने बार में कटा दस बार में, तो हाँ ठीक है, आपका राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। ओके, तो इसी बाकी जितना भी क्वेश्चन मैं बताऊंगा आप लोगों को इसी ट्रिक के माध्यम से पूरा क्वेश्चन आपको सॉल्व करना। ओके, इसे आप लोग नोट कर लीजिए। अगला सवाल तब तक देखते हैं। देखिए दोस्तों अगला सवाल है आपके सामने और इसे कैसे आप सॉल्व करेंगे, बहुत ही सिंपल ट्रिक के सहायता से, जो ट्रिक मैंने बताया है उसी ट्रिक के सहायता से आप लोग सॉल्व करेंगे, बिल्कुल ही आसान है, बस ट्रिक लगा दीजिए आसानी से बन जाएगा। और ये प्रश्न जो देखिए आरआरबी, SSC, Civil Court में पूछा हुआ है। ओके दोस्तों, कितना इंपॉर्टेंट है, तो आप ट्रिक देखिए, आपके लिए मैंने ट्रिक, ट्रिक क्या बताया था दोस्तों, ट्रिक था आपका two X Y plus X plus Y, इस पर पुट कर दीजिए, वैल्यू निकल जाएगा। ओके दोस्तों, क्वेश्चन को भी समझाएंगे, पहले क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। ओके देखिए टू गुने फोर और गुने कितना है सिक्सटीन और बटा सोलह चार बीस। ओके दोस्तों, अब इसे काटिए तो कितना हो जाएगा आठ गुने सोलह बटा बीस, तो चार चौका सोलह, चार पंजे बीस। ओके, कितना हो रहा है दोस्तों, आठ चौका बत्तीस बटा फाइव यानी पाँच छक्का तीस और पाँच चौका बीस। ओके, तो सिक्स पॉइंट फोर देखिए, तो राइट आंसर डी हो जाएगा दोस्तों। देखिए एक आदमी किसी स्थान को चार किलोमीटर की चाल से जाता है, आदमी कोई स्थान है कितना चार किलोमीटर के किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जाता है। ओके, और फिर वह साइकिल से सोलह किलोमीटर वापस भी लौटता है, यानी सोलह किलोमीटर के चाल से वापस भी वो वापस लौटता है दोस्तों। ओके, तो क्या एक्स यानी आपका फोर और वाई सोलह, वैल्यू पुट कर दीजिए, सिंपल है, निकल गया, कुछ करना है इसमें।
बस क्वेश्चन को समझना है और ट्रिक के सहायता से पुट कर दीजिए। देख लीजिए क्वेश्चन किस किस में पूछे, आरआरबी, SSC, Civil Court, कितना इंपॉर्टेंट है। आप सोच रहे होंगे कि वो Civil Court में अलग पूछता है, आरआरबी में अलग पूछता होगा, SSC में अलग पूछता होगा। तो हम आरआरबी का एक साल अलग तैयारी कर लेते हैं, छः महीना SSC का तैयारी कर लेते हैं और फिर छः महीना Civil Court का, तो फिर तो ऐसा हो जाएगा। आप एक ही बार तैयारी कीजिए, एक ही ट्रिक पढ़िए और एक ही साथ कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर लीजिए कि इस तरह का सवाल कभी भी आए आप उसे आसानी से बना सकते हैं। ओके दोस्तों, तो इसे नोट कर लीजिए और हम लोग अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये रहा अगला प्रश्न आपके सामने। इसे आप लोग कैसे सॉल्व करेंगे, जो ट्रिक मैंने बताया है आप लोगों के लिए वही ट्रिक के सहायता से इसे सॉल्व करेंगे। और देखिए दोस्तों, आप मिस्टेक कर जाएंगे, ये चाल बराबर दूरी बटा समय मत लिख दीजिएगा। ओके, इस सहायता से बनाएंगे ना तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, फंस जाएंगे यहाँ पर। ओके, लेकिन जो ट्रिक बताया है मैं, उस ट्रिक के सहायता से आप नहीं फंसेंगे। इस तरह का जब भी सवाल पूछेगा आप बना सकते हैं। और आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन उठाकर देखिए ना, पूछा है कि नहीं, आप देख लीजिए, आप लोग देख लीजिए, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में। देख लीजिए आरआरबी हुआ, क्लर्क हुआ, बिहार Civil Court में कितना बार ऐसा क्वेश्चन पूछ रहा है। तो लेवल देख रहे हैं ना, कहाँ कहाँ लेवल है, घबराना नहीं है। कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, ट्रिक सही होगा आपका, तो आप आराम से बना सकते हैं। ओके, तो चलिए देखते हैं, ट्रिक लगाइए। पहले क्वेश्चन समझ लीजिए। एक मोटर चालक 150 किलोमीटर की दूरी 50 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाता है, वापसी में वह 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से लौटता है। देखिए, कोई आपका जगह है, दूरी है, ओके, 50 किलोमीटर की, ओके, और इसको पहले कितने चाल से जाता है, 50 किलोमीटर की प्रति घंटे की रफ्तार से जाता है, ओके, तय करता है। फिर इसी को वापस आता है 30 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, ओके, यही है प्रश्न। चूंकि अब पता चल गया होगा ट्रिक क्या है आपका, two x y plus x plus y. अब सॉल्व कीजिए तो टू गुने फिफ्टी गुने थर्टी बटा फिफ्टी प्लस थर्टी। आगे सॉल्व करते हैं, क्या हो जाएगा, सौ, ओके, गुने थर्टी और बटा में अस्सी, एक जीरो से एक जीरो कट गया, चार दूना आठ और ये पच्चीस चौके सौ, तो कितना हो जाएगा, पच्चीस तिया पचहत्तर बटा दो, यानी दो तिहाई छः, दो सते चौदह और दो पंजे दस, इतना आपका क्या हो जाएगा, औसत चाल। ओके दोस्तों, ये हो गया आपका औसत चाल, तो यही आपका आंसर हो गया। ऑप्शन में देखिए कहाँ है, तो बी नंबर में ये सही है। ओके, आप लोगों ने ऐसा किया है तो आप लोगों का भी बिल्कुल सही है। ओके दोस्तों, देखिए कैसे सॉल्व करना है, एकदम आसानी से समझ कर कैसे, कुछ है इसमें कुछ नहीं है, बस ट्रिक लगाइए। जितना भी हम लोग पढ़ेंगे मैथ का जितना टॉपिक होगा सिर्फ ट्रिक के माध्यम से बनाएंगे दोस्तों। ओके, कॉन्सेप्ट आप अपने पास रखिए, किसी को समझाने के लिए आप रखिए। ओके दोस्तों, लेकिन एग्जाम में आपको तो पता है कि कितना जल्दी जल्दी बनाना होता है, ये आप लोगों को भी पता है। तो हम लोग एग्जाम में क्या करेंगे दोस्तों कि आसानी से हम लोग ये बना लें। ओके, मान लीजिए एग्जाम में आप जितना कम समय में बनाएंगे आप लोग, उतना ही आप लोगों के लिए बेनिफिट होगा, होगा ना जी। और मान लीजिए कि आप कॉन्सेप्ट जानते हैं, कॉन्सेप्ट बनाने में आपका मैथ एक पेज खा जा रहा है, ओके, फिर तो वहाँ पर काम नहीं आएगा। आप इस ट्रिक के मदद से आप आसानी से बना सकते हैं। आप वो फार्मूला भी लगाएंगे, दूरी बराबर चाल बट्टा समय, ओके, और उसके सहायता से बनाएंगे तो उसमें ज़्यादा समय लग जाएगा। ओके, लेकिन इस ट्रिक के माध्यम से आप पाँच से दस सेकेंड में बना रहे हैं, बना रहे हैं ना, अच्छा भी लग रहा होगा और समझ में आ रहा होगा। तो उम्मीद करते हैं आप लोग को समझ में भी आ गया होगा। ओके, तो क्या कीजिए, चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं कि कैसे इसको सॉल्व करेंगे। ओके, तो चलिए इसे आप लोग नोट कर लीजिए। देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है आपके सामने, इसे आप कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों। इसमें कुछ नहीं करना है, इसमें आप थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा आप लोगों को, क्योंकि क्वेश्चन देख लीजिए, ये पियोन में भी पूछा हुआ है, SSC में भी पूछा हुआ है और NTPC में भी पूछा हुआ है, 2003, 2004 और 2009। ओके दोस्तों, ये जो क्वेश्चन पूछा हुआ है ये मध्य प्रदेश का है। ओके, बिहार का नहीं है, आप लोग कंफ्यूजन नहीं होना है। ओके, तो देखिए, एक कार तीन किलोमीटर की चाल से क्रमिक विस्तार को 10 किलोमीटर प्रति घंटे और 30 किलोमीटर प्रति घंटे और 60 किलोमीटर की चाल से तय करता है। कोई दूरी है दोस्तों, ये मान लीजिए दूरी हो गया कितना, तीन किलोमीटर का। ओके, पहले बार में उसे कितने में, 10 किलोमीटर, 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तय किया जाता है, फिर 30 किलोमीटर की रफ्तार से तय किया जाता है और फिर 60 किलोमीटर की रफ्तार से तय किया जाता है। ओके दोस्तों, तो इसमें तीन गो है, आपको मिला था दो, तो आप टू एक्स वाई लगा देते थे, लेकिन यहाँ पर तीन गो है, तो सिंपल, वेरी सिंपल ट्रिक कैसे बनेगा, देखिए ट्रिक कैसे बनाते हैं दोस्तों, यानी थ्री एक्स वाई जेड बटा X Y plus Y Z plus X Z, बिल्कुल इसी पर बनेगा। आप सॉल्व कीजिए तो आसानी से बन जाएगा दोस्तों। ओके, आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं और बिल्कुल ही इजी तरीका से बनेगा। ओके, आप सॉल्व कर कर देखते हैं, देखिए आप लोग सॉल्व कर कर थ्री एक्स का मान दस, वाई का मान तीस, तीस लिख दीजिए और जेड का मान साठ। अब क्या करना है दोस्तों, सबको जोड़ देना है। ओके, एक्स वाई गुना कर कर जोड़ना है सब में। ओके दोस्तों, तो देखिए एक्स का मान दस है, यहाँ पर लिख लेते हैं ताकि आपको आसान रहेगा। एक्स बराबर दस, वाई बराबर कितना है तीस, और जेड बराबर साठ, एक्स वाई है तो दस और गुने तीस कितना हो जाएगा, तीन सौ। फिर प्लस का चिन्ह है, प्लस दे दीजिए। वाई जेड है, वाई का मान कितना है तीस, जेड का मान छः, तो छः तिरी अठारह यानी अठारह सौ दोस्तों। ओके, फिर प्लस है, प्लस दे दीजिए। एक्स जेड, देखिए जेड का मान साठ और एक्स का मान दस यानी छः सौ, छः सौ हो गया, सिंपल। अब इसको और सॉल्व करते हैं हम आगे, तो कितना हो जाएगा, तीस गुने तीस और गुने साठ, यहाँ पर तीन गुने दस के इसलिए तीस हुआ। ओके, अब इसको जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चौबीस और तीन सत्ताईस सौ। ओके दोस्तों, कितना सत्ताईस सौ हो गया, दो जीरो से एक जीरो एक जीरो एक कट गया, तीन नवा सत्ताईस नौ। ओके, तीन दूना छः, तीन तीन आई नौ और ये दस बार में कट जाएगा, तो कितना हो रहा है दोस्तों, बीस किलोमीटर प्रति घंटा औसत चाल हो रहा है। कितना, बीस किलोमीटर प्रति, चूँकि इसमें तीन को दे दिया है दूरी। ओके, एगो तीस किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से, फिर साठ किलोमीटर प्रति घंटे के चाल से और दस, तीन को है, इसलिए मैंने ट्रिक क्या लगा दिया, तीन। Okay, three X Y Z और बना दिया ऐसे ट्रिक। ओके, आसान है, सिंपल है, समझ गए होंगे आप लोग। तो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, ये सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। ओके, जिन दोस्तों ने इतना ऐसे सॉल्व किया है उनका ट्वेंटी आया है, उनका बिल्कुल ही सही है। ओके, बस सिंपल है। ओके, समझना है, ट्रिक भी आप अपने से बना सकते हैं, बशर्ते कि थोड़ा सा दिमाग लगा दीजिए। ओके, और पैसेंस रख कर मैथ बनाया जाता है। मैथ जो चीज़ है आपका प्रैक्टिस का चीज़ है। ओके दोस्तों, आप इस तरह से पढ़ाई करेंगे ना तो जब तक आपके शरीर में एनर्जी है, जिसको बैटरी बोला जाता है, जब तक आपके शरीर से निकलेगा नहीं तब तक आप ज़िंदगी में कभी भूलेंगे क्या इस तरह का कॉन्सेप्ट ट्रिक? कभी नहीं भूलेंगे। ओके, मर भी जाएंगे, मरने के बाद ही इंसान भूलेगा, लेकिन जब तक जिंदा है तब तक इस तरह के ट्रिक आप कभी नहीं भूलेंगे। ओके, मरते दम तक नहीं भूलेंगे दोस्तों। चलिए इसे नोट कीजिए, अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। देखिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न यह मैंने अपने से दिया है क्योंकि आप लोग इस पर एक प्रैक्टिस करेंगे। ओके, ताकि ये कैसे बनेगा, जो मैंने बताया तीन डिस्टेंस दिया रहेगा उसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो देखिए प्रश्न क्या है, अंकिता और अनिशा अपने कुल यात्रा मार्ग को तीन समान हिस्सों में विभाजित कर उन्हें 40 किलोमीटर प्रति घंटा, 30 किलोमीटर प्रति घंटा एवं 15 किलोमीटर प्रति घंटे के चाल से तय करती है। तो यात्रा के दौरान देखिए चाल कितना है, तीन को दे दिया है, तीन गो वाला ट्रिक लगाएंगे। ट्रिक मैंने क्या बताया था आपको, ट्रिक बताया था मैंने थ्री एक्स वाई जेड बटा X Y plus Y Z plus X Z, okay, X Y plus Y Z plus X Z, okay. इस ट्रिक के सहायता से आप यहाँ पर लिख लीजिए एक्स बराबर चालीस, वाई बराबर थर्टी और जेड बराबर देखिए सॉल्व करने का जो बता दिया मैंने, इसी ट्रिक के सहायता से सॉल्व करेंगे। ये आपका फॉर्मूला हो गया और इस फॉर्मूले के सहायता से सिर्फ हमको वैल्यू पुट कर देना है। तो देखिए क्या हो जाएगा, थ्री गुने चालीस गुने थर्टी गुने पंद्रह बटा एक्स वाई है, तो एक्स का मान चालीस, वाई का मान तीन, यानी बारह सौ हो जाएगा। देख लीजिए गुना कर कर, प्लस वाई जेड, वाई का मान तीस और जेड का मान पंद्रह, यानी चार सौ पचास, ओके। उसके बाद क्या है, एक्स जेड, एक्स का मान चालीस और जेड का मान पंद्रह, तो छः सौ, ओके दोस्तों। अब इसको क्या करेंगे, जोड़ते हैं तो क्या हो जाएगा, थ्री गुने चालीस गुने थर्टी गुने पंद्रह, ओके दोस्तों। अब इसको क्या करेंगे, ऐड कीजिए, बारह चार सोलह, सोलह छः, सोलह छः कितना हो जाएगा, बाईस, यानी बाईस सौ पचास। अब इसको काटिए तो एक जीरो से एक जीरो कट गया, ये कटेगा पाँच बार में, पाँच चौका बीस और पाँच पंजे पच्चीस, ओके। तो और एक ठीक है, और ये हो जाएगा आठ बार में, पाँच आठ चालीस, तो पंद्रह तिया पैंतालीस, ओके दोस्तों। तो ये तीन से तीन कट गया, यानी आठ तिरी का चौबीस हो गया, चौबीस किलोमीटर किलोमीटर प्रति घंटा, ये आपका राइट आंसर हो गया। कुछ है इसमें, वेरी सिंपल है, बस समझना है और ट्रिक के सहायता से बनाना है, ओके दोस्तों। उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। बस इसी तरह जितना टॉपिक बचा हुआ है मैथ में, हम लोग बारी बारी से सबको ट्रिक के माध्यम से पढ़ेंगे, आपका एक भी टॉपिक नहीं छूटेगा मैथ में। जितना टॉपिक चाहे जितना भी टॉपिक है सबको हम ट्रिक के माध्यम से बताएंगे और आपका पूरा एग्जाम तक मैथ क्लियर हो जाएगा, आप मैथ में भी अच्छे मार्क्स लाएंगे, ओके दोस्तों। तो देखिए राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, चौबीस, तो ये आपका डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा, ओके दोस्तों। टेलीग्राम पर नहीं जुड़े होंगे तो आप टेलीग्राम पर जरूर जुड़िएगा, वहाँ पर सारा वीडियो है, वहाँ से आप प्राप्त कर सकते हैं, ओके दोस्तों। और देखिए एक क्या बात है, एग्जाम जब भी इस तरह का एग्जाम में जब भी प्रश्न मिलेगा आपको देखकर नर्वस नहीं होना है, दम माइंड को दम दम शांति दिमाग से क्या करना है, पेशेंस रखना है, ओके। पेशेंस रखेगा तभी बनेगा। ये ज़रूरी नहीं है कि मान लीजिए कि आप कमेंट सेक्शन में बना रहे हैं जितना जल्दी जल्दी, अब मैं तो देख नहीं रहा हूँ, लेकिन फिर भी ईमानदारी से जो स्टूडेंट मेहनत करता है उसे क्वेश्चन सॉल्व करने में भी अच्छा लगता है। चीटिंग कर कर कुछ भी करेंगे आपसे एग्जाम नहीं निकलेगा, ओके दोस्तों। तो बस क्या करना है, मेहनत करना है और मेहनत कीजिए, सिर्फ मेहनत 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 के बदौलत ही कुछ भी कर सकते हैं। क्योंकि देखिए एजुकेशन एक ऐसा जरिया है जिसके बदौलत आप कहीं भी पहुंच सकते हैं। अगर मान लीजिए आप मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए एक सबसे अच्छा रास्ता क्या है, एजुकेशन है। एजुकेशन के ज़रिए ही आप बहुत कुछ कर सकते हैं। अगर आपके पास एजुकेशन नहीं है, एजुकेशन पावर नहीं है, तो आप समझ लीजिए बैल हैं, ओके। इसलिए एजुकेशन ऐसा प्राप्त कीजिए कि जो आप दूसरे को भी बता सकते हैं। समझ कर पढ़िए, मैथ समझने का चीज़ होता है, जब तक आप नहीं समझेंगे तब तक आपसे नहीं बनेगा दोस्तों, ओके। तो चलिए उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, और तब तक अपना ख्याल रखें और फिट रखें, क्योंकि आप फिट नहीं रहेंगे तो आप पढ़ नहीं पाएंगे, ओके। तो फिट रहना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। Take care, bye bye.